किया नाम है आपका उद्धा बेटा दर देखना मोबाइल को आप लोग किस चीज का विरूद कर रहे हो क्या मांग कर रहे हो सरकास कि मूलिका घांजी जारा चला कि मिल्डी क्याम्पिगें इसके अंचल कर दा में पता चला कि किसी भी महिला य कि लड़की के साथ को यौन शोशन होता है इसके चेल ठाड़ी होता है अगर हमारे लगता है कि हम ऐसे गलत कर दो मिसके खिलाव अवाज इठा सकते हैं और बिना शर्म कि हम अपनी भावनाओं को प्रकट कर सकते हैं और यहां ते की यह बेजिस अच्छा है कि जो पानचे साल प्हले केसर बंद हो गयते हैं जिसमें अगर किसी महिला को नयाय नहीं मिला रहा है तो उसके कर वो इसके खिलाफ रिस्टा बागी तो उसको जाय मिल रहा है और इससे सबसे बड़े अच्छी जीद यह है कि चाहे कोई सिलिवरिटिंग हो, कोई बड़ा नेता है यदि जो हम लोग दर जाते हैं कि वे हमसे और में बहुत बड़े हैं बलकि हमें ही समाज गलट ठराएगा, वो हमें नहीं सुनना पड़ेगा और अब हम अपनी चाहे कोई सिलिवरिक्टिय चाहे नेता है, अब उसे भी सदा मिलेगी इस कैम्टिंग से में सबसे अचा फाइदा है आज अब लोगों कि चालता है आज इस लोगों में यौन शोर्शन के खिलाफ प्रदैशन किया है और ये बहुत खुशी कि हो रही है कि ये कैम्टिं चालू हुआ, मीटू कैम्टिंग और हम सबी इसका समर्थन करेंगे इसके खिलाफ पर इसके साथ में प्राइशन के जाए जितने भी गार्णा बॉलिक उसके बियुक्ता जिन्हों ने जर्ट का उनके खिलाफ उनके खिलाफ ये आवाज इठाई है कि उन्हें सक्ट सक सेजा हो और सभी को ये आदमी विश्वास और बड़े कि हाँ बड़ी कोई इंसान हो बड़ा है लेकिन अगर किसी में उसके साथ मिला एक साथ जलत किया तो उसे सजा जरू है क्या नाम में? जी आज क्यों प्रेशन कते हैं क्या है? जो ये मुल्क जी ने प्रेशन निकाला है और जो बच्छे ये मैलाओं के उपर अत्याचार्चु हो रहा है उसमें ये सब करते हैं क्यों है लोग अन्यचार्च के साथ लिए को हम लोगोने सात यी से प्रेहाँ करेंगे और हमारी देश की मां महिलाएं की सतंत रूट से आगे बढ़ सके और जा सके जएके जिसमें हमारे कॉमर्स के इस्टेंट है और इसमें लोगों ने सब मिलके क्या नाम है आपका जोती यह बताईए आज किस तरीके से कहां पर क्या मांग कर देंगे और हम महला सभी से यही मांग है कि जागरू को और इस पैनल को ज्यादा ज्यादा लोगों तक हम पहलाएं ताकि उन रास्ते में छेड़ चाड़ बंद हो सके लड़कियों के साथ और मह कर दो तो जाएं आफ में झाल कि न हो जाच अव्यादा लोगों के साथ को बाता है को बंद हो यह वैँन आफ आपा जाफ बंद हर घृ जाब शो एंगेशन नेद बंद हांएं यह हो गाभरूं को आपाल